प्यारे बच्चों, आज हम अध्ययन करने जा रहे हैं संस्कृत विषय का। संस्कृत के विषय में आप जानते हैं, यह विश्व की प्राचीनतम भाषा है और इसका साहित्य विपुल है। इसके साहित्य के विपुल होने में इसके शब्द भंडार का महत्वपूर्ण स्थान है। प्यारे बच्चों, आप सभी जानते हैं, संस्कृत में मूल धातु, उपसर्ग, प्रत्यय और सार्थक शब्द होते हैं। ये जो सार्थक शब्द होते हैं, इन्हें ही हम प्रातिपदिक के नाम से जानते हैं। ये प्रातिपदिक जो हैं, ये दो प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से? ये होते हैं एक स्वरांत और दूसरा व्यजनांत। प्यारे बच्चों, यहाँ आप देखेंगे ये जो स्वरांत हैं, इनकी गणना कैसे करेंगे, इसके विषय में हम कैसे जानते हैं। आपने पिछली कक्षाओं में अध्ययन किया है माहेश्वर सूत्र का। माहेश्वर सूत्र चौदह प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से होते हैं इसके विषय में आप भली भांति जानते हैं। हाँ, कौन-कौन से हैं? वे हैं अ, इ, उ, ण, ऋ, ऋ, क, ए, ओंग, ऐ, औ, च, ह, य, व, र, ट, ल, ण, य, म, ग, ण, न, म, झ, भ, य, घ, ड, ध, स, ज, ब, ग, ड, द, स, ख, फ, छ, ठ, च, ट, त, व, क, प, य, स, श, श, र, ह, ल। तो इस तरह से ये चौदह माहेश्वर सूत्र हैं। और अभी हमने चर्चा की थी स्वरांत की। स्वरांत जो होते हैं इन्हें ही हम अजंत के नाम से भी जानते हैं। अजंत क्यों कहते हैं, इसका उत्तर भी आपको इस माहेश्वर सूत्र से मिलेगा। आप देख रहे हैं ये जो माहेश्वर सूत्र चौदह जो आपके सामने है, इसमें जो प्रथम सूत्र है अ इ उ ण, और द्वितीय सूत्र है ऋ ऋ क, तृतीय सूत्र है ए ओंग, चतुर्थ सूत्र है ऐ औ च। तो अ से लेकर च तक ये एक प्रत्याहार बनता है और इसके ही हम अच के नाम से जानते हैं। और अच धन अंत इति अजंत, अर्थात ऐसे शब्द जो स्वर से अंत होते हैं वे स्वरांत कहलाते हैं। इन स्वरांत जो शब्द हो, ये जो स्वरांत शब्द हैं, इनके शब्द रूपों के विषय में आप लोगों ने भली भांति अध्ययन किया है पहले। इसी तरह से ये जो व्यजनांत हैं, इसको हम हल के नाम से जानते हैं। महेश्वर सूत्र जो हैं उनमें आप आगे के जो सूत्र हैं उनमें देखिए, ह से लेकर अंतिम सूत्र जो है ल तक, ह ल, तो इससे हल प्रत्याहार बनता है। और इस बीच में जितने व्यंजन वर्ण आए हैं और इनसे जो शब्द अंत होते हैं वे जो है चूंकि पूर्ण स्वर युक्त नहीं है इसलिए ये व्यंजन कहलाते हैं और इनसे बनने वाले शब्द जो है व्यजनांत कहलाते हैं। तो प्रातिपदिक के मुख्य दो भेद हुए, स्वरांत और व्यजनांत। ये जो शब्द बनते हैं स्वरांत और व्यजनांत, इनके रूप कैसे बनेंगे? इनके रूप बनने के लिए सुप प्रत्यय का योग इसमें किया जाता है और उसके माध्यम से फिर शब्द रूप बनता है। ये जिस शब्द रूप की हम चर्चा कर रहे हैं, ये शब्द रूप विभिन्न विभक्तियों में इसके रूप बनते हैं। कौन-कौन सी विभक्तियां होती हैं? हाँ, बिल्कुल सही, प्रथमा विभक्ति, द्वितीय विभक्ति, तृतीय विभक्ति, चतुर्थी विभक्ति, पंचमी विभक्ति, षष्ठी विभक्ति, सप्तमी विभक्ति और संबोधन। बिल्कुल सही। इसी तरह से ये जो शब्द रूप हैं ये तीन वचनों में इसके रूप बनते हैं। कौन-कौन से तीन वचन होते हैं? हाँ, बिल्कुल सही, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। वास्तव में ये जो वचन है ये संख्या का बोध कराते हैं। एक वचन से तात्पर्य एक की संख्या से है, द्विवचन में दो की संख्या का बोध होता है और बहुवचन में तीन या अधिक संख्याओं का बोध होता है। प्यारे बच्चों, आप लोगों ने पिछली कक्षाओं में विभिन्न शब्द रूपों का अध्ययन किया है। जब हम बात करते हैं स्वरांत की, तो स्वरांत में जैसे जितने भी नाम हैं उनमें जैसे हम बालक कहते हैं, राम बालक कहते हैं, राम कहते हैं, कृष्ण कहते हैं, मोहन कहते हैं, गोपाल कहते हैं, जनक कहते हैं, ये सभी कैसे हैं? ये सभी जो है स्वरांत हैं और अकारांत युक्त हैं। इसमें इस शब्द के अंत में अ का योग है। जैसे जनक शब्द आप देख रहे हैं, जनक का जब हम वर्ण विन्यास करेंगे तब आप पाएंगे कि जो क है, क जो है हलंत युक्त है और उसमें अ का योग हुआ है। इसको आप अलग-अलग कर सकते हैं, क धन अ, तो इस तरह से ये बनता है जनक। और अब इसका शब्द रूप कैसे बनेगा, तो आइए देखते हैं जनक शब्द का शब्द रूप। प्रथम विभक्ति में इसका रूप होगा जनकः जनकौ जनकाः। द्वितीय विभक्ति में रूप बनेगा कैसे? जनकम जनकौ जनकान। तृतीय विभक्ति में रूप होता है जनकेन जनकाभ्याम जनकैः। चतुर्थी विभक्ति में रूप होगा जनकाय जनकाभ्याम जनकेभ्यः।
पंचमी विभक्ति में रूप होगा जनकात जनकाभ्याम जनकेभ्यः। षष्ठी विभक्ति में जनकस्य जनकयोः जनकानाम। सप्तमी विभक्ति जनके जनकयोः जनकेषु। संबोधन हे जनक, हे जनकौ, हे जनकाः। तो इस तरह से यह जो जनक है, जनक शब्द है, इसका यह शब्द रूप हुआ। प्यारे बच्चों, जितने अकारांत शब्द हैं उन सब के रूप इस जनक शब्द के रूप के समान ही बनेगा। आप देख रहे हैं ये जितने शब्द रूप आपको दिखाई दे रहे हैं, इनमें जनक जो है मूल रूप है और इसमें जो विभिन्न प्रत्यय का योग हुआ है, जैसे प्रथम विभक्ति एक वचन में आप देख रहे हैं जनकः, यहाँ पर अह जो दिख रहा है, विसर्ग जो दिख रहा है, ये क्या है? यही सुप्रत्यय कहलाता है। तो इसमें पूरे जितने विभक्तियां हैं, जितने वचन हैं, इन सभी में सुप्रत्यय का योग हुआ है। इन प्रत्ययों को यदि आप पृथक करें, आप देखिए जनक अलग हो गया, उसके बाद अब आपको जो दिखाई दे रहा है ये सभी क्या है? ये सभी प्रत्यय हैं। इसको आप प्रत्ययों को आप अलग तरह से भी देख सकते हैं। कैसे? अह औ आह, अम औ आन, एन आभ्याम ऐः, आय आभ्याम एभ्यः, आत आभ्याम एभ्यः, अस्य अयोः आणाम, ए आवयोः एसु, अ औ आह। तो इस तरह से ये जो प्रत्यय हैं, यदि हम जनक शब्द के स्थान पर बालक रख दें और इन प्रत्ययों का योग कर दें, तब उसका रूप बन जाएगा। कैसे रूप होगा आप देख पा रहे हैं। बालकः बालकौ बालका, ये बन गया। बालकम बालकौ बालकान हो गया। बालकेन बालकाभ्याम बालकैः, बालकाय बालकाभ्याम बालकेभ्यः, बालकात बालकाभ्याम बालकेभ्यः, बालकस्य बालकयोः बालकानां, बालके बालकयोः बालकेषु, हे बालक, हे बालकौ, हे बालकाः। तो इसी तरह से और भी जो अन्य हैं, जैसे कि राम, कृष्ण, मोहन, गोपाल, या आपका अपना नाम जो स्वरांत युक्त है, अकारांत युक्त है, उन नामों के भी आप शब्द रूप इसी तरह से बना सकते हैं। प्यारे बच्चों, ये जो शब्द रूप हैं, ये इसको आप चाहें तो गेय रूप में भी प्रस्तुत कर सकते हैं या गा सकते हैं, बता सकते हैं। कैसे गा के बता सकते हैं? देखिए, प्रथम दो पंक्तियां हैं, प्रथमा विभक्ति और द्वितीय विभक्ति, इन दोनों को आप एक साथ ले लीजिए। कैसे? जैसे हम देखिए, हम पुनः वापस आते हैं कहाँ? जनक शब्द की ओर। जनकः जनकौ जनकाः, जनकम जनकौ जनकान।
गीत रूप में लग रहा है ना? हाँ बिल्कुल ऐसे ही आप भी कर सकते हैं। प्रथम दो दो पंक्तियों को, प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति को एक साथ बोलिएगा, तृतीय चतुर्थी को एक साथ लें, पंचमी और षष्ठी को एक साथ लें, सप्तमी और संबोधन को एक साथ लें। तो इस तरह से एक गीत के रूप में भी आप इसको गा सकते हैं। जनकः जनकौ जनका जनकम जनकौ जनकान जनकेन जनकाभ्याम जनकैः जनकाय जनकाभ्याम जनकेभ्यः जनकात जनकाभ्याम जनकेभ्यः जनकस्य जनकयो जनकानाम जनके जनकयो जनकेषु हे जनक हे जनकौ हे जनका। तो इस तरह से आप इसको प्रस्तुत कर सकते हैं। शब्द रूप में आपको ध्यान रखना है। क्या ध्यान रखेंगे? आ, कुछ शब्द के जो रूप हैं आ, उनमें कुछ समानताएं हैं। क्या समानताएं हैं? जैसे आप प्रथम विभक्ति देख रहे हैं और द्वितीय विभक्ति देख रहे हैं, दोनों का द्विवचन का रूप आप देखें बिल्कुल एक है, दोनों स्थान पर जनकौ, अर्थात कोई भी शब्द आप देखेंगे उसमें प्रथमा और द्वितीय विभक्ति दोनों का द्विवचन जो है सदैव एक समान देखने को मिलेगा आपको। इसी तरह से तृतीया, चतुर्थी और पंचमी विभक्ति का द्विवचन का जो रूप है ये भी सदैव एक सा है। जैसे यहां आप देख रहे हैं क्या, जनकाभ्याम, पुनः जनकाभ्याम और फिर जनकाभ्याम। तो तृतीया, चतुर्थी और पंचमी तीनों के द्विवचन में एक ही रूप का प्रयोग हुआ है। इसी तरह से आप देखेंगे चतुर्थी विभक्ति और पंचमी विभक्ति का बहुवचन का रूप दोनों, हाँ बिल्कुल एक जैसा लग रहा है ना। हाँ, क्या है? जनकेभ्यः, चतुर्थी विभक्ति बहुवचन में भी लिखा हुआ है और पंचमी विभक्ति बहुवचन में भी लिखा हुआ है जनकेभ्यः। तो ये रूप सदैव एक सा मिलेगा, चाहे कोई भी शब्द हो, स्वरांत हो, व्यंजनांत हो, उसमें भी आप देखेंगे तो चतुर्थी और पंचमी बहुवचन का रूप जो है जनकेभ्यः जैसा एक जैसा दिख रहा है दोनों में, उसी तरह से आपको एक सा ही देखने को मिलेगा। इसी तरह से आप आगे देख रहे हैं षष्ठी विभक्ति और सप्तमी विभक्ति दोनों का द्विवचन का रूप, दोनों के द्विवचन के रूप में भी समानता है, एक ही है। क्या लिखा हुआ है? हाँ, जनकयोः, षष्ठी विभक्ति द्विवचन में भी और सप्तमी विभक्ति द्विवचन में भी जनकयोः इस पद का प्रयोग हुआ है। तो इसी तरह से अन्य भी जो शब्द हैं उनके भी जब शब्द रूप आप बनाएंगे तो आप उसमें पाएंगे कि प्रथमा विभक्ति और द्वितीय विभक्ति के द्विवचन के जो रूप हैं वो एक जैसे देखने को मिलेंगे। इसी तरह से तृतीया, चतुर्थी और पंचमी विभक्ति के द्विवचन के रूप सदैव एक से होंगे और चतुर्थी और पंचमी विभक्ति बहुवचन का रूप भी सदैव एक सा आपको देखने को मिलेगा। इसी तरह से षष्ठी और सप्तमी विभक्ति द्विवचन का रूप भी सदैव एक सा होता है। और ये जो स्वरांत होते हैं, इनमें संबोधन होता है। और ये संबोधन का जो रूप होता है, वो बिल्कुल प्रथमा विभक्ति के रूप जैसा होता है। जैसे आप देख रहे हैं जनकः जनकौ जनका, या प्रथमा विभक्ति में देख रहे हैं। इसी तरह से आप संबोधन में देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं? हे जनक, हे जनकौ, हे जनका। तो ये रूप जो है एक से होते हैं। प्यारे बच्चों, अभी जिस तरह से हमने अकारांत स्वरांत शब्द का शब्द रूप देखा, इसी तरह से ईकारांत में भी अनेक शब्द आपको देखने को मिलता है। उन शब्दों के भी शब्द रूप आप इस तरह से बना सकते हैं। हाँ, अकारांत और इकारांत में कहीं-कहीं कुछ भेद होता है। कैसे भेद होता है, कहाँ पर भेद होता है या कहाँ परिवर्तन होता है, आइए इस विषय में हम अध्ययन करेंगे। तो अभी हम चर्चा करेंगे शब्द रूप कवि का। कवि आप देख रहे हैं, इसका जैसे कि आप वर्ण विन्यास करेंगे तो व के साथ में ई स्वर का योग हुआ है, इसलिए यह अकारांत, इकारांत स्वरांत शब्द है। इसका शब्द रूप कैसे बनेगा? इसका भी शब्द रूप उसी तरह से बनेगा जैसा जनक का बना था। मतलब प्रथमा विभक्ति, द्वितीय विभक्ति, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी और संबोधन, इन विभक्तियों में इसके रूप बनेंगे और वो भी एक वचन, द्विवचन और बहुवचन के रूप में। तो आइए देखते हैं कवि शब्द का शब्द रूप। प्रथमा विभक्ति में इसका रूप होगा कवि कवि कवयः। द्वितीय विभक्ति में रूप होता है कविम कवि कवीन। तृतीय विभक्ति में इसका रूप होगा कविना कविभ्याम कविभिः। चतुर्थी विभक्ति कवये कविभ्याम कविभ्यः। पंचमी विभक्ति कवेः कविभ्याम कविभ्यः। षष्ठी विभक्ति कवेः कव्योः कवीनाम। सप्तमी विभक्ति कवौ कव्योः कविषु। संबोधन, हाँ यहाँ पर संबोधन में थोड़ा परिवर्तन होता है। जैसे प्रथम विभक्ति में हमने देखा था कवि, तो यहाँ पर संबोधन में हो जाता है वो हे कवे।
हे कवे, हे कवि, हे कवयः। तो इस तरह से कवि शब्द के पूरी विभक्तियों में और तीनों वचनों में इसके रूप इस तरह से बनते हैं। देखिए, आप इसको गाकर भी पढ़ सकते हैं या शीघ्रता से भी पढ़ सकते हैं। पढ़ने के अलग अलग तरीके हो सकते हैं। आपको जैसा सुविधाजनक लगता है आप उस अनुसार से पढ़ सकते हैं। पढ़ने का एक तरीका यह भी हो सकता है, कवि कवि कवयः, कविं कवि कवीन, कविना कविभ्याम कविभिः, कविये कविभ्याम कविभ्यः, कवेः कविभ्याम कविभ्यः, कवेः कव्योः कवीनां, कवौ कव्योः कविषु, हे कवि हे कवि हे कवयः। तो इस तरह से आप पढ़ सकते हैं। और चाहें तो आप इसको गाकर पढ़ना चाहें तो जैसे कि अभी हमने चर्चा किया था कि दो दो पंक्तियों को, प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति को एक साथ आप बोल लीजिए, तृतीय और चतुर्थी को, इसी तरह से पंचमी और षष्ठी और सप्तमी और संबोधन को आप इस तरह से एक साथ करके भी गाकर पढ़ सकते हैं। कैसे, आइए देखते हैं। कवि कवि कवयः, कविं कवि कवीन, कविना कविभ्याम कविभिः, कविये कविभ्याम कविभ्यः, कवेः कविभ्याम कविभ्यः, कवेः कव्योः कवीनां, कवौ कव्योः कविषु, हे कवे हे कवि हे कवयः। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, आप यहाँ पर यह भी देखेंगे कि जिस तरह से विशेषता मैंने जनक के शब्द रूप में बताया था, वही चीज़ें आपको यहाँ भी देखने को मिल रही हैं। प्रथमा विभक्ति और द्वितीय विभक्ति का द्विवचन का जो रूप है वो एक जैसा है। दोनों स्थान पर आप देख रहे हैं लिखा हुआ है कवि। तो कोई भी शब्द हो उसमें परिवर्तन नहीं होता, ये सदैव एक जैसा ही आपको देखने को मिलेगा। इसी तरह से तृतीय विभक्ति, चतुर्थी और पंचमी का जो रूप है वो भी सदैव एक सा मिलता है द्विवचन में, कविभ्याम कविभ्याम कविभ्याम, ये है। और इसी तरह से आप देखेंगे चतुर्थी विभक्ति और पंचमी विभक्ति का बहुवचन का रूप, ये दोनों भी एक जैसा ही देखने को मिलेगा। हाँ, यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान देने योग्य बात है कि जैसे हमने अकारांत की चर्चा की और अभी हम चर्चा कर रहे हैं ईकारांत का, तो ईकारांत अकारांत को छोड़कर जितने भी, चाहे स्वरांत हो चाहे व्यंजनांत हो, उनमें आपको पंचमी और षष्ठी विभक्ति दोनों का एक वचन का रूप सदैव एक सा मिलेगा। आप देख रहे हैं यहाँ दोनों स्थान पर लिखा हुआ है कवेह। इसी तरह से षष्ठी विभक्ति और सप्तमी विभक्ति दोनों का द्विवचन का रूप ये सदैव एक सा मिलता है। यहाँ हम देख रहे हैं लिखा हुआ है कव्योह।
तो आइए एक बार पुनः हम कवि का शब्द रूप देखते हैं। कवि कवि कवयः कविं कवि कवीन, कविना कविभ्याम कविभिः, कविये कविभ्याम कविभ्यः, कवेः कविभ्याम कविभ्यः, कवेः कव्योः कवीनां, कवौ कव्योः कविषु, हे कवे हे कवि हे कवयः। तो इस तरह से इसके शब्द रूप बनते हैं। प्यारे बच्चों, इसी तरह से जितने भी ईकारांत के शब्द आएंगे उनके भी रूप इसी तरह से बनेंगे। ऐसे कौन-कौन से शब्द हो सकते हैं जिनके रूप कवि के समान बनेंगे? कौन-कौन से हो सकते हैं? हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, मुनि, विधि, रश्मि, अग्नि, कपि, गिरी, निधि। तो इसी तरह से और भी अन्य शब्द हैं जिनके रूप जो हैं बिल्कुल इसी तरह से चलेंगे, क्योंकि कवि भी पुल्लिंग है और अभी ये जितने शब्द हमने कहा, मुनि कहा, विधि कहा, ये सभी क्या है? ये सभी पुल्लिंग है। तो पुल्लिंग शब्दों के रूप, इकारांत पुल्लिंग शब्दों के रूप जो है इसी तरह से चलते हैं। हाँ, आ, कुछ शब्द ऐसे भी होते हैं जिनके रूप जो है आ, इनके आधार पर नहीं चलता, या कहें कि इनसे भिन्न चलता है। वैसे कौन से शब्द हैं? तो वैसा एक शब्द हमारे सामने है सखी। सखी यह भी पुल्लिंग का शब्द है, लेकिन इसका रूप जो है भिन्न प्रकार से बनता है। कैसे बनता है, आइए देखते हैं। आ, इसका भी रूप जो है वो भी प्रथमा से लेकर संबोधन तक की विभक्तियों में बनेगा, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में। तो सखी शब्द का शब्द रूप कैसे बनेगा, आप देख रहे हैं। सखी प्रथम विभक्ति में क्या होगा? प्रथम विभक्ति रूप बनेगा सखा सखायौ सखायः। यहाँ पर भिन्न हो गया, वहां पर हमने जैसे अभी हमने कवि शब्द का देखा था उसके अनुसार नहीं चल रहा है, इसका रूप जो है भिन्न प्रकार से बन रहा है, मतलब जिसको हम अपवाद कहते हैं उस तरह का यह शब्द है। लेकिन हाँ, शब्द रूप तो बनेगा, क्या शब्द रूप बनेगा इसके विषय में हमें जानकारियां होनी चाहिए। तो आइए पुनः एक बार देखते हैं सखी शब्द का शब्द रूप। प्रथम विभक्ति सखा सखायौ सखायः, द्वितीय विभक्ति सखायम सखायौ सखीन, तृतीय विभक्ति सखा सखीभ्याम सखीभिः, चतुर्थी विभक्ति सख्ये सखीभ्याम सखीभ्यः, पंचमी विभक्ति सख्युः सखीभ्याम सखीभ्यः, षष्ठी विभक्ति सख्युः सख्योः सखीनाम, सप्तमी विभक्ति सख्यौ सख्योः सखीषु, संबोधन, हे सखे, हे सखायौ, हे सखायः। तो इस तरह से सखी शब्द का शब्द रूप इस तरह से बनता है। यहाँ भी आप वही विशेषता देख रहे हैं, प्रथमा विभक्ति और द्वितीय विभक्ति दोनों का द्विवचन जो रूप है वो एक जैसा है, सखायौ यह रूप बना है। जैसे जनक का जनकौ बनता है, उसी तरह से सखी का सखायौ यह रूप बनता है। तृतीया, चतुर्थी और पंचमी विभक्ति के द्विवचन के जो रूप हैं ये एक जैसे हैं, सखीभ्याम, सखीभ्याम और सखीभ्याम। अब देख रहे हैं चतुर्थी और पंचमी विभक्ति बहुवचन का रूप दोनों एक जैसा है, सखीभ्यः सखीभ्यः। पंचमी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति, क्योंकि ये आकारांत नहीं है, यह एकारांत है, तो आकारांत को छोड़कर जितने भी शब्द रूप हैं उन सभी में पंचमी और षष्ठी दोनों का रूप एक जैसा देखने को मिलता है हमें स्वरांत शब्दों में। तो सख्युः और षष्ठी विभक्ति में भी दिख रहा है हमें सख्युः। इसी तरह से षष्ठी विभक्ति और सप्तमी विभक्ति, सप्तमी विभक्ति, इन दोनों में आप दोनों के रूप देख रहे हैं वो एक जैसे हैं द्विवचन में, सख्योः और सख्योः। तो इस तरह से हम देखते हैं सखी शब्द का यह शब्द रूप हुआ। एक बार पुनः अभ्यास करते हैं। सखा सखायौ सखायः, सखायम सखायौ सखीन, सख्या सखीभ्याम सखीभिः, सख्ये सखीभ्याम सखीभ्यः, सख्युः सखीभ्याम सखीभ्यः, सख्युः सख्योः सखीनाम, सख्यौ सख्योः सखीषु, हे सखे हे सखायौ हे सखायः। तो प्यारे बच्चों, अभी हमने अध्ययन किया ईकारांत स्वरांत शब्दों का। अब हम आगे अध्ययन करेंगे ईकारांत शब्दों का। प्यारे बच्चों, अभी हमने ईकारांत पुल्लिंग शब्द का रूप देखा। आइए ईकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के रूप पर भी हम चर्चा करते हैं, क्योंकि इसके रूप में थोड़ी सी भिन्नता होती है। ईकारांत स्त्रीलिंग शब्दों में जैसे हम देखते हैं प्रीति, प्रीति का तात्पर्य होता है प्रेम। प्रीति, इसका शब्द रूप कैसे बनेगा? इसका भी शब्द रूप प्रथमा से लेकर संबोधन तक और एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, तीनों वचनों में इसके रूप बनते हैं। किस तरह से इसके रूप बनेंगे, आइए देखते हैं। प्रथम विभक्ति में इसका रूप बनेगा प्रीति प्रीति प्रीतयः। द्वितीय विभक्ति में इसका रूप होगा प्रीतिम प्रीति प्रीति।
यहाँ पर प्रीति विसर्ग आ जाएगा यहाँ पर। तृतीय विभक्ति में रूप होगा प्रीत्या प्रीतिभ्याम प्रीतिभिः। चतुर्थी विभक्ति में इसका रूप होगा, देखिए चतुर्थी विभक्ति में दो रूप होंगे इसके। जैसे हमने कवि का रूप देखा था, उसी तरह से यहाँ पर भी इसका दोनों रूप बनेंगे, प्रीत्यई और प्रीतये। ये दोनों रूप जो है चतुर्थी विभक्ति एक वचन में बनेगा। यहाँ ध्यान दीजिएगा, प्रीति यह जो शब्द है इसमें चतुर्थी विभक्ति, पंचमी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति का एक वचन का जो रूप है, ये दो दो तरह के रूप बनते हैं। आइए उन सबको हम देखेंगे। पुनः एक बार देखते हैं प्रथम विभक्ति से। प्रीति प्रीति प्रीतयः। द्वितीय विभक्ति होगा प्रीतिम प्रीति प्रीति। तृतीय विभक्ति का रूप होगा प्रीत्या प्रीतिभ्याम प्रीतिभिः। चतुर्थी विभक्ति में दो रूप होंगे प्रथम एक वचन में, प्रीत्यै प्रीतये, प्रीत्यै प्रीतये प्रीतिभ्याम प्रीतिभ्यः। पंचमी विभक्ति में प्रीत्याह प्रीतेः, ये दोनों रूप बनेगा एक वचन में, प्रीत्याह प्रीतेः प्रीतिभ्याम प्रीतिभ्यः। षष्ठी विभक्ति में प्रीत्याह प्रीतेः प्रीत्योः प्रीतिनाम। सप्तमी विभक्ति में प्रीत्याम प्रीतौ प्रीत्योः प्रीतिषु, हे प्रीते हे प्रीति हे प्रीतयः। तो इस तरह से इसके रूप बनेंगे। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर चतुर्थी विभक्ति, पंचमी विभक्ति, षष्ठी विभक्ति और सप्तमी विभक्ति, इसमें इसके दोनों रूप दो दो रूप बने हैं एक वचन में। आ, शेष समानताएं उसी तरह से हैं जैसे पहले थी। जैसे आप देख रहे हैं प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति दोनों में प्रीति ईकारांत रूप है और वो रहेगा। माने जितने भी शब्द रूप हैं उन सभी में प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति द्विवचन का रूप एक जैसा रहता है, अब वो यहाँ देखने को मिल रहा है। इसी तरह से तृतीया, चतुर्थी, पंचमी विभक्ति के द्विवचन का जो रूप है वो भी एक सा ही है। आप देख रहे हैं चतुर्थी विभक्ति और पंचमी विभक्ति बहुवचन का रूप, ये भी एक सा है प्रीतिभ्यः। पंचमी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति एक वचन के रूप में समानता होती है। यहाँ देख रहे हैं प्रीत्या प्रीतेह, प्रीत्याह और प्रीतेह, इसका प्रयोग जो है पंचमी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति एक वचन में दोनों जगह हुआ है।
आ, इसी तरह से षष्ठी विभक्ति और सप्तमी विभक्ति द्विवचन का रूप आप देख रहे हैं, दोनों ही स्थान पर एक ही शब्द का प्रयोग हुआ है और वह शब्द है प्रीत्योह। प्रीत्योह षष्ठी विभक्ति में भी है और सप्तमी विभक्ति में भी प्रयुक्त हुआ है। तो इस तरह से इन शब्द रूपों में कुछ समानताएं हैं। इन समानताओं को यदि हम ध्यान में रखें तो इन शब्द रूपों के विषय में जानकारियां प्राप्त करने में सरलता होगी, इनको हम सरलता से स्मरण कर सकते हैं। आ, इसी तरह से जैसे हमने प्रीति शब्द का शब्द रूप भी देखा, इसी तरह से और भी इकारांत के शब्द हैं, उनके रूप भी इसी तरह से बनेंगे। ऐसे कौन-कौन से शब्द हो सकते हैं? देखिए, बहुत से शब्द हो सकते हैं, उनके विषय में आप भी भली भांति परिचित हैं, आप जानते हैं। जैसे श्रुति, भूति, गति, स्तुति, प्रकृति, रुचि, और भी बहुत से शब्द हैं जिनके रूप जो हैं, अभी हमने जब प्रीति का रूप देखा, प्रीति शब्द का शब्द रूप देखा, उसी तरह से इन शब्दों के रूप भी इसी तरह से बनेंगे। प्यारे बच्चों, ये तो चर्चा हो गई ईकारांत की। अब हम चर्चा करेंगे ईकारांत, जिसको हम कहते हैं दीर्घ ई कहते हैं, उसका रूप कैसे बनेगा। तो जैसे दीर्घ ईकारांत में कौन-कौन से शब्द आते हैं, इनका परिचय आपको होना चाहिए पहले। जैसे हम प्रयुक्त करते हैं कुमारी कहते हैं, ये क्या हुआ? कुमारी जो है, अब हम लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे? र में ई की मात्रा, दीर्घ ई का प्रयुक्त होता है वहां पर, तो कुमारी, इसका शब्द रूप हमको बनाना है। इसका शब्द रूप कैसे बनेगा? इसका भी शब्द रूप वैसा ही बनेगा जैसे अभी हमने अन्य शब्दों के शब्द रूप बनाए हैं। प्रथमा से लेकर संबोधन तक की विभक्तियां होंगी और एक वचन, द्विवचन और बहुवचन होंगे, इनमें इसके रूप बनेंगे। तो कुमारी शब्द का शब्द रूप कैसे बनेगा, आइए देखते हैं। प्रथम विभक्ति में देखते हैं कुमारी कुमार्यौ कुमार्यः, ये इसका रूप बना। द्वितीय विभक्ति में क्या होगा? कुमारीम कुमार्यौ कुमारी। तृतीय विभक्ति में कुमार्या कुमारीभ्याम कुमारीभिः। चतुर्थी विभक्ति में कुमार्यै कुमारीभ्याम कुमारीभ्यः। पंचमी विभक्ति में देखते हैं कुमार्याः कुमारीभ्याम कुमारीभ्यः। षष्ठी विभक्ति में कुमार्याः कुमार्योः कुमारीणाम। सप्तमी विभक्ति में रूप होगा कुमार्याम कुमार्योः कुमारीसु। संबोधन, हाँ यहां पर संबोधन में ध्यान देने योग्य बात है, यहां पर थोड़ा परिवर्तन होता है। जो दीर्घ इकार है वो ह्रस्व इकार हो जाता है और रूप बनता है फिर हे कुमारी, हे कुमार्यौ, हे कुमार्यः।
तो इस तरह से कुमारी शब्द का शब्द रूप इस तरह से बनता है। इसी तरह से आप नदी, नदी शब्द का रूप भी कुमारी शब्द के जैसा बना सकते हैं। तो एक बार पुनः देखते हैं कुमारी शब्द का शब्द रूप। कुमारी कुमार्यौ कुमार्यः, कुमारीं कुमार्यौ कुमारीः, कुमार्या कुमारीभ्याम कुमारीभिः, कुमार्यै कुमारीभ्याम कुमारीभ्यः, कुमार्याः कुमारीभ्याम कुमारीभ्यः, कुमार्याः कुमार्योः कुमारीणाम, कुमार्याम कुमार्योः कुमारीषु, हे कुमारी, हे कुमार्यौ, हे कुमार्यः। तो इस तरह से हमने दीर्घ इकारांत जो हैं इसका भी शब्द रूप देख लिया। प्यारे बच्चों, अभी जिस तरह से हमने कुमारी शब्द का शब्द रूप देखा, इसी तरह से और भी जो ईकारांत शब्द हैं उनके भी शब्द रूप इसी तरह से बन सकते हैं। ऐसे कौन-कौन से शब्द हैं जो ईकारांत हैं, उनके विषय में जानकारियां होनी चाहिए। आप सब जानते भी हैं कौन-कौन से शब्द हैं। हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, ऐसे शब्द हैं नदी, पुत्री, नारी, जननी, पत्नी, विदुषी, पृथ्वी, रजनी, कदली, ऐसे अनेक शब्द हैं। इन सब के शब्द रूप भी कुमारी के जैसा ही चलेगा। जैसे नदी शब्द का शब्द रूप हम देखें किस तरह से चल सकता है, आइए एक बार प्रयास करते हैं। नदी नद्यौ नद्यः, नदीम नद्यौ नदीः, नद्या नदीभ्याम नदीभिः, नद्यै नदीभ्याम नदीभ्यः, नद्याः नदीभ्याम नदीभ्यः, नद्याः नद्योः नदीनां, नद्याम नद्यौ, नद्याम नद्योः नदीषु, हे नदी, हे नद्यौ, हे नद्यः। तो इसी तरह से अन्य जो शब्द हैं, जैसे अभी हमने कहा पुत्री, नारी, जननी, पत्नी, विदुषी, पृथ्वी, रजनी, कदली, इन शब्दों के रूप भी आप इसी तरह से बना सकते हैं। आइए अब हम चर्चा करते हैं ऊकारांत शब्दों की। ऊकारांत पुल्लिंग, आ, इसमें जैसे कि हम सभी जानते हैं, आ, हम समाज में रहते हैं, वहाँ हम देखते हैं जब किसी बालक का जन्म होता है तो उसको शिशु कहा जाता है। शिशु का तात्पर्य होता है बालक। शिशु यह जो शब्द है कैसा है? यह ऊकारांत शब्द है। शिशु का या आप वर्ण विच्छेद करेंगे तो अंतिम जो सु है इसका आप करेंगे, अ, अलग करेंगे वर्णों को, तो वहाँ आप देखेंगे स हलंत युक्त है, उसके बाद उसमें उ का योग हुआ है, तो इस तरह से बनता है शिशु।
तो इसका शब्द रूप कैसे बनेगा? इसका भी शब्द रूप वैसा ही बनेगा। प्रथम विभक्ति से लेकर संबोधन तक की विभक्तियां लगेंगी और रूप जो है एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में बनेगा। तो शिशु शब्द का शब्द रूप आइए हम देखते हैं। प्रथम विभक्ति में इसका रूप होगा शिशु शिशु शिशवः। द्वितीय विभक्ति में रूप होगा शिशुम शिशु शिशूण। तृतीय विभक्ति में रूप होगा शिशुना शिशुभ्याम शिशुभिः। चतुर्थी विभक्ति में रूप होगा शिशुवे शिशुभ्याम शिशुभ्यः। पंचमी विभक्ति शिशोः शिशुभ्याम शिशुभ्यः। षष्ठी विभक्ति में रूप होगा शिशोः शिशवोः शिशूनाम। सप्तमी विभक्ति में रूप होगा शिशौ शिशवोः शिशीषु। संबोधन में रूप होगा, हाँ संबोधन का रूप थोड़ा सा परिवर्तन होता है। यहां पर रूप बनेगा हे शिशो, हे शिशु, हे शिशवः। तो इस तरह से इसके रूप बनते हैं किसके? शिशु शब्द के। जिस तरह से आ, अन्य शब्दों में, शब्दों के शब्द रूप में हमने देखा प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति द्विवचन का रूप एक सा था, वैसा ही आप यहाँ भी देख रहे हैं। और उसी तरह से तृतीय विभक्ति, चतुर्थी विभक्ति और पंचमी विभक्ति द्विवचन का रूप भी एक जैसा है। चतुर्थी विभक्ति, पंचमी विभक्ति दोनों का रूप एक सा है। यहाँ पे देख रहे हैं शिशुभ्य लिखा है, माने पंच चतुर्थी विभक्ति और पंचमी विभक्ति के जितने भी शब्द रूप हैं स्वरांत, इन सब में आपको भ्य का प्रयोग मिलेगा। शिशुभ्यः, बालकेभ्यः, जनकेभ्यः, कविभ्यः, नदीभ्यः, इस तरह के। इसी तरह से द्वितीय विभक्ति, तृतीय विभक्ति और तृतीय विभक्ति, चतुर्थी विभक्ति और पंचमी विभक्ति का द्विवचन का जो रूप है, यहाँ पर भ्याम का प्रयोग होता है। जैसे हम देख रहे हैं यहाँ शिशुभ्याम, नदीभ्याम, कुमारीभ्याम, कविभ्याम, तो जनकाभ्याम, तो इस तरह से यहाँ पर भ्याम का प्रयोग होता है। पंचमी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति दोनों का रूप यहाँ भी एक जैसा है, शिशोह, दोनों जगह है शिशोह और शिशोह। सप्तमी विभक्ति, षष्ठी विभक्ति द्विवचन और सप्तमी विभक्ति द्विवचन दोनों का रूप एक सा है। आप देख रहे हैं यहाँ शिशवोह शिशवोह। तो इस तरह से कुछ समानताएं हैं, इन समानताओं को हमको ध्यान में रखना है और इसके आधार पर यह जो शब्द रूप बना किसका, शिशु शब्द का। इसी तरह से और भी अन्य जो उकारांत शब्द हैं, उकारांत पुल्लिंग शब्द जितने भी होंगे उन सब के रूप भी इसी तरह से शिशु शब्द के समान ही उनके रूप बनेंगे। तो ऐसे कौन-कौन से शब्द हो सकते हैं जो उकारांत पुल्लिंग है, उनके विषय में आप जानते हैं कौन-कौन से शब्द हैं? हाँ, ऐसे शब्द हैं बिंदु, वायु, गुरु, बंधु, भानु, बाहु, प्रभु, ऋतु और साधु, ये ऐसे शब्द हैं जो उकारांत हैं, पुल्लिंग है और इन शब्दों के रूप भी शिशु के समान ही चलेंगे। प्यारे बच्चों, ये शब्द हैं आ, कुछ शब्द आज हमने शब्द रूप के अंतर्गत अध्ययन किया है, इनके रूप कैसे बनते हैं, इनके विषय में जानकारियां प्राप्त की। ध्यान रखिएगा, परीक्षा में इनसे संबंधित विभिन्न तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं? जैसे कोई भी एक शब्द दिया जाए, उसका आपको विभक्ति और वचन पहचानने के लिए कहा जा सकता है। जैसे एक शब्द पूछ दिया गया शिशोह, इसका आपको विभक्ति बताना है और वचन बताना है। तो आपको यदि शब्द रूप आप यदि आप शब्द रूप को भली भांति जानते हैं तब तो निश्चित रूप से सही उत्तर दे पाएंगे। तो इसके लिए हमको ये शब्द रूप क्या है जानना होगा। तो शिशोह यह शब्द आप देख रहे हैं, यहाँ पर पंचमी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति दोनों में प्रयुक्त हुआ है। तो आप यदि पंचमी विभक्ति लिखते हैं तब भी सही है और षष्ठी विभक्ति लिखते हैं तब भी वह सही है। और वचन पूछा गया है, वचन भी बताना है। तो पंचमी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति दोनों स्थान पर इसका प्रयोग हुआ है और दोनों स्थान पर इसका प्रयोग जो है एक वचन में हुआ है। तो आप उत्तर दे सकते हैं पंचमी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति दोनों में एक वचन में यह प्रयुक्त होता है। तो इस तरह से आप बिल्कुल सही बता पाएंगे। आ, इसी तरह से कभी-कभी परीक्षा में आ, किसी शब्द विशेष को लेकर उसके किसी एक विभक्ति के तीनों वचनों को पूछ दिया जाता है। जैसे शिशु शब्द है, शिशु शब्द की तृतीय विभक्ति तीनों वचनों में लिखिए, ऐसा यदि प्रश्न पूछ दिया गया तब भी इसके लिए आपको तैयार रहना है। शिशु शब्द का परिचय आप जानते हैं, उसका शब्द रूप क्या है, इसके विषय में आप भली भांति अध्ययन कर चुके हैं। तो शिशु शब्द का तृतीय विभक्ति क्या होगा? हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, शिशु शब्द का तृतीय विभक्ति का रूप होगा शिशुना, शिशुभ्याम, शिशुभिः। तो ऐसा आप लिखें और निश्चित रूप से आप परीक्षाओं में आ, सफलता निश्चित रूप से प्राप्त करेंगे। तो इसके लिए देखिए, न केवल परीक्षा के लिए अपितु संस्कृत के सम्यक ज्ञान के लिए भी हमें शब्द रूप का भली भांति ज्ञान होना आवश्यक है, क्योंकि ये जो विभिन्न विभक्तियां हैं इनके विषय में आप जानते हैं। आ, ये जो विभक्तियां हैं, विभक्तियों के साथ में क्या होता है, विभक्ति चिन्ह होता है। जैसे प्रथमा विभक्ति कहते हैं, प्रथमा विभक्ति को हम कारक के रूप में यदि लेना चाहें तो इसको हम कर्ता कहा, प्रथमा विभक्ति को कर्ता कहा जाता है, द्वितीय विभक्ति को कर्म कहा जाता है, तृतीय विभक्ति को करण कहा जाता है, चतुर्थी विभक्ति को संप्रदान कहा जाता है, पंचमी विभक्ति को अपादान कहा जाता है, षष्ठी विभक्ति को संबंध कहा जाता है। सप्तमी विभक्ति को अधिकरण कहा जाता है और संबोधन को संबोधन कहा जाता है। तो विभक्ति को इस तरह से कारक का रूप दिया गया है और इसके साथ में कुछ विभक्ति चिन्ह भी होते हैं। किसके साथ में कौन सा चिन्ह होगा? जैसे अभी हमने कहा प्रथमा विभक्ति को क्या कहा जाता है? कर्ता कहा जाता है। तो कर्ता के साथ में ने चिन्ह लगता है। द्वितीय विभक्ति को कर्म कहा जाता है और इसके साथ में को का प्रयोग होता है। तृतीय विभक्ति को करण कहा जाता है और इसके साथ में से, के द्वारा का प्रयोग होता है। चतुर्थी विभक्ति को संप्रदान कहा जाता है और इसके साथ के लिए प्रयोग होता है। पंचमी विभक्ति को अपादान कहा जाता है और इसके साथ में से पृथक होने के अर्थ में ये प्रयोग किया जाता है। इसी तरह से षष्ठी विभक्ति को संबंध कहा जाता है और इसमें का, के, की, रा, रे, री का प्रयोग किया जाता है। सप्तमी विभक्ति को अधिकरण कहा जाता है और यहाँ में, पे, पर का प्रयोग किया जाता है विभक्ति चिन्ह के रूप में। और संबोधन को संबोधन कहा जाता है और यहाँ पर हे, अरे, अहो इस तरह के विभक्ति चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। तो आप सबने पहले भली भांति पढ़ा ही है। कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से पृथक होने के अर्थ में संबंध का के की रा रे री अधिकरण में पे पर संबोधन हे अरे अहो। तो इस तरह से इसकी जानकारियां आपको रखनी है। इसके माध्यम से आप विभिन्न वाक्यों की रचना कर सकते हैं। कोई बात आपको यदि संस्कृत में कहना है तो उसके लिए निश्चित रूप से आपको शब्द रूप की आवश्यकता होगी। तो शब्द रूप का आपको ज्ञान होना चाहिए, कौन से शब्द का कहाँ प्रयोग किया जाता है, कैसे प्रयोग किया जाता है, इसके भली भांति प्रयोग करने के लिए हमें शब्द रूप का ज्ञान होना अत्यंत आवश्यक है। शब्द रूप का ज्ञान होने से हम अपनी बातों को सहज और सरल रूप में संस्कृत में रख पाएंगे, संस्कृत के माध्यम से अपनी बातों को कह पाएंगे। तो इसलिए इनका ज्ञान हम सबके लिए आवश्यक है।